हेलो दोस्तों, welcome करता हूं मैं आपको आपके अपने YouTube channel civil engineer FBH में। तो दोस्तों हमारी जो आज की वीडियो है ये है SOIL STABILISATION के बारे में। बहुत ही छोटा सा टॉपिक है। तो इस टॉपिक में से जो है कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे और जनरल जो SOIL STABILISATION है उसके बारे में हमें डिस्कस करेंगे। तो SOIL STABILISATION क्या होता है? सॉइल अगर कहीं पर जो लूज सॉइल है उसको थोड़ा हमारे पास स्ट्रेंथ या उसकी ड्यूरेबिलिटी को इंक्रीज करना, उसी को हम SOIL STABILISATION कहते हैं। तो ये हर एक बंदे को पता ही होगा कि SOIL STABILISATION क्या होता है, मतलब कि स्ट्रेंथ या फिर ड्यूरेबिलिटी को इंक्रीज करना या फिर कहीं पर अगर हमारा स्लोप है उसको स्टेबलाइज करना, तो उसे हम SOIL STABILISATION कहते हैं। तो SOIL STABILISATION के कुछ टाइप्स हैं। एक होते हैं हमारे पास दो टाइप्स होते हैं मेनली। तो हमारे पास दो टाइप्स होते हैं, एक होती है मैकेनिकल STABILISATION, मैकेनिकल STABILISATION मतलब कि मैकेनिकल STABILISATION क्या होती है? मैकेनिकल STABILISATION होती है मतलब कि किसी इंस्ट्रूमेंट से हम इसको स्टेबलाइज करेंगे, मतलब कि केमिकल वेमिकल नहीं डालेंगे, उसके बगैर ही स्टेबलाइज करेंगे हम सॉइल को। और दूसरा होता है हमारे पास कि अगर हम स्टेबलाइज करेंगे केमिकल मेथड से, अगर हम केमिकल मेथड से स्टेबलाइज करेंगे, तो यही दो मेथड्स होते हैं हमारे पास। तो केमिकल STABILISATION में फिर आता है हमारे पास लाइम STABILISATION, एक होता है हमारे पास लाइम STABILISATION और एक होता है हमारे पास बिटुमिन STABILISATION, मतलब कि जो हमारे पास बिटुमिन होता है उसकी वजह से हम स्टेबलाइज करते हैं। तो दो टाइप्स होते हैं, लाइम STABILISATION, अगर हम लाइम से स्टेबलाइज कर रहे हैं तो लाइम STABILISATION, अगर हम बिटुमिन से स्टेबलाइज कर रहे हैं तो बिटुमिन STABILISATION। तो आज अब आ जाते हैं मैकेनिकल STABILISATION क्या होता है। मैकेनिकल STABILISATION में क्या करते हैं हम, हम ग्रेडिंग ऑफ सॉइल करते हैं। मतलब कि ग्रेडिंग क्या होता है हमारे पास, अगर हमारे पास यहाँ पर सॉइल है, ये सिर्फ और सिर्फ हमारे पास क्लेई सॉइल है, तो क्लेई सॉइल में जो है स्ट्रेंथ कम होगी, ये तो आपको पता ही है। इसीलिए हम क्या करेंगे, यहाँ से थोड़ा क्ले को हटाएँगे और इसमें ऐड करेंगे, इक्वल प्रोपोर्शन में ऐड करेंगे। हम क्या करेंगे, ग्रेवल ऐड करेंगे या फिर सैंड ऐड करेंगे ताकि इसकी थोड़ी स्ट्रेंथ बढ़ जाए। मतलब कि ग्रेडिंग क्या होता है, ग्रेडिंग होता है कि हमारे पास अगर एक टाइप की सॉइल है, हमें लगता है कि ये हमारे पास स्ट्रेंथ प्रॉपर नहीं दे रही है, तो हम उसमें से कुछ सॉइल को निकालते हैं और किसी दूसरी टाइप ऑफ सॉइल को ऐड कर देते हैं ताकि इसकी प्रॉपर ग्रेडिंग हो जाए। मतलब कि हर एक ग्रेडिंग क्या होता है, ग्रेडिंग होता है वो सॉइल जिसमें हर एक टाइप के पार्टिकल होते हैं, मतलब कि सैंड भी होगी, ग्रेवल भी होगी हमारे पास, फाइन सैंड भी, कोरस सैंड भी, मीडियम सैंड भी, हमारे पास क्ले भी थोड़ा होगा, तो उसी को हम ग्रेडिंग कहते हैं। मतलब कि ग्रेडिंग मैकेनिकल STABILISATION में हम ग्रेडिंग करते हैं। ग्रेडिंग होता है कि हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉइल को मिक्स करेंगे ताकि हमारा जो सॉइल है वो स्ट्रॉन्ग हो जाए। तो यहाँ पर क्या करते हैं, एडिशन और removal of the soil mixture, मतलब कि कुछ सॉइल को ऐड करते हैं, किसी टाइप के सॉइल को ऐड करते हैं, किसी टाइप के सॉइल को निकालते हैं। Compaction of the soil to improve the stability and strength. फिर हम क्या करते हैं, जब हमने ग्रेडिंग की, फिर हम क्या करते हैं, फिर हम कंपैक्शन करते हैं। मतलब कि कंपैक्शन आपने रोलर देखे होंगे, फिर हम रोलर चलाते हैं उस पर तो उससे इस, उसकी क्या हो जाती है, स्टेबिलिटी और स्ट्रेंथ जो है वो इंक्रीज हो जाती है। Chemicals are not added in case of mechanical stabilization. Mechanical stabilization में कोई भी केमिकल ऐड नहीं करते हैं। Used in formation of the base course. तो बेस कोर्स जो आप देख, देखते हैं रोड में जो बेस कोर्स हम बनाते हैं, तो वो भी हम किसी से, किससे बनाते हैं, मैकेनिकल स्टेबलाइजेशन से ही बनाते हैं। तो वहां पर डिफरेंट जो एग्रीगेट्स होते हैं हमारे पास, हर एक टाइप के एग्रीगेट होते हैं, मतलब कि छोटे एग्रीगेट भी बड़े एग्रीगेट भी होते हैं, तो वो प्रॉपर ग्रेडिंग में होते हैं। जब हम ग्रेडिंग करते हैं तो फिर हम क्या करते हैं, उसमें कंपैक्शन करते हैं। तो ये हो गया हमारे पास मैकेनिकल स्टेबलाइजेशन क्या होता है। तो मैकेनिकल स्टेबलाइजेशन आपसे ये ऑब्जेक्टिव में ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मैकेनिकल स्टेबलाइजेशन हम कैसे करते हैं। तो मैकेनिकल स्टेबलाइजेशन के लिए आपको याद रखना है कि उसमें हम ग्रेडिंग करते हैं, ग्रेडिंग ऑफ सॉइल करते हैं, मतलब कि grade different types of soils को ऐड करते हैं ताकि हमारे पास सॉइल की जो है स्ट्रेंथ वो इंक्रीज हो जाए। तो इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास केमिकल स्टेबलाइजेशन। केमिकल स्टेबलाइजेशन क्या होता है? केमिकल स्टेबलाइजेशन में क्या करते हैं हम, लाइम, सीमेंट, फ्लाई ऐश या बिटुमिन या फिर इनकी कॉम्बिनेशन को ऐड करते हैं। मतलब कि या हम लाइम ऐड करेंगे, सीमेंट ऐड करेंगे, फ्लाई ऐश ऐड करेंगे, या फिर बिटुमिन ऐड करेंगे, या इन सबकी कॉम्बिनेशन यूज करेंगे। It is used to reduce the permeability of the soil. तो केमिकल स्टेबलाइजेशन से हम क्या करते हैं, परमिएबिलिटी को कम करते हैं। परमिएबिलिटी कम हो जाएगी तो स्ट्रेंथ ऑब्वियसली इंक्रीज हो जाएगी। It increase the bearing strength and improve the shearing shear strength. तो बियरिंग स्ट्रेंथ और शेयर स्ट्रेंथ को भी इंक्रीज करते हैं। बियरिंग स्ट्रेंथ और शेयर स्ट्रेंथ आपको पता ही होना चाहिए क्योंकि आपने Civil Engineering की है। तो इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास दो टाइप की केमिकल स्टेबलाइजेशन होती है, इनमें से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है। तो एक होता है लाइम स्टेबलाइजेशन और एक होता है हमारे पास बिटुमिन स्टेबलाइजेशन। तो ये इसमें ऑब्जेक्टिव क्या पूछा जाता है, लाइम स्टेबलाइजेशन में ऑब्जेक्टिव ये पूछा जाता है कि लाइम स्टेबलाइजेशन हम किस के लिए करते हैं। तो लाइम स्टेबलाइजेशन आपको क्या याद रखना है, जो हमारे पास क्लेई सॉइल होती है या ब्लैक कॉटन सॉइल या क्लेई सॉइल जो होती है उसके लिए हम लाइम स्टेबलाइजेशन करते हैं। तो लाइम स्टेबलाइजेशन क्लेई सॉइल के लिए हम यूज करते हैं। और जो हमारे पास ब्लैक कॉटन सॉइल है, ये दो याद रखना, ब्लैक कॉटन सॉइल मतलब कि आपको जनरल अगर ऐसे पूछा जाए, कोहेसिव सॉइल भी पूछा जाए तो कोहेसिव सॉइल इन सॉइल्स को ही हम कोहेसिव सॉइल्स कहते हैं। तो कोहेसिव सॉइल के लिए अगर पूछा जाए तो उसके लिए हम क्या करते हैं, लाइम स्टेबलाइजेशन करते हैं। तो lime stabilization black cotton soil और प्लास्टिक क्ले के लिए यूज करते हैं। तो इसमें डोजेज कितनी होती है, लाइम स्टेबलाइजेशन में आप four to six percent of the soil weight, मतलब कि अगर हमें हंड्रेड के जी सॉइल को जो है स्टेबलाइज करना है तो उसमें हमें चार से छः के जी का जो है लाइम भी ऐड करना पड़ेगा। वही होता है कि चार से छः परसेंट ऑफ सॉइल वेट जो है हमें लाइम ऐड करना पड़ेगा। Use for unstable plastic and swelly clays such as black cotton soil. तो यहाँ पर जो है आपको ये बोला गया है कि क्ले सॉइल के लिए हम यूज करते हैं, लाइक जैसे कि हम ब्लैक कॉटन सॉइल के लिए भी जो है लाइम स्टेबलाइजेशन को यूज करते हैं। इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास बिटुमिन स्टेबलाइजेशन। तो बिटुमिन स्टेबलाइजेशन जो होती है ये सैंड एंड ग्रेवल के लिए हम यूज करते हैं। तो मतलब कि आपको ऐसा पूछा जा सकता है बिटुमिन स्टेबलाइजेशन किसके लिए हम यूज़ करते हैं? एक तो सैंड के लिए यूज़ कर सकते हैं और ग्रेवल के लिए यूज़ कर सकते हैं। सैंड और ग्रेवल के लिए यूज़ कर सकते हैं या फिर नॉन कोहेसिव सॉइल्स के लिए यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर bitumen substance like bitumen tar emulsion are used to stabilize subgrade or bases of the road built in granular deposits like sand and gravel. तो सैंड एंड ग्रेवल के लिए हम क्या करते हैं, बिटुमिन या फिर टार। टार भी बिटुमिन का ही एक टाइप होता है, मतलब कि बिटुमिन अलग होता है, टार अलग होता है, लेकिन यही ये हम बिटुमिन स्टेबलाइजेशन में ही कंसिडर करते हैं, मतलब कि ये टार भी सैंड एंड ग्रेवल को स्टेबलाइज करने के लिए हम यूज कर सकते हैं। Bitumen acts as a binder and water proofing agent. तो बिटुमिन यहाँ पर बाइंडर एक्ट करता है, मतलब कि बाइंड करता है, डिफरेंट ग्रेवल्स को बाइंड करेगा या फिर सैंड को बाइंड करेगा, एंड वाटर प्रूफिंग एजेंट, और ये जो है इसकी इम्परमिए इसको इम्परमिएबल भी बनाता है। तो दोस्तों ये था SOIL STABILISATION। SOIL STABILISATION में मैकेनिकल स्टेबलाइजेशन होता है, ये हम ग्रेडिंग से करते हैं, और केमिकल स्टेबलाइजेशन होता है। केमिकल स्टेबलाइजेशन दो टाइप का होता है, lime stabilization and bitumen stabilization. Lime stabilization जो है क्ले ब्लैक कॉटन सॉइल्स के लिए यूज करते हैं, मतलब कि कोहेसिव सॉइल्स के लिए यूज करते हैं, और बिटुमिन स्टेबलाइजेशन जो है वो सैंड एंड ग्रेवल के लिए हम यूज करते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, आपको याद रखने पड़ेंगे। तो दोस्तों अगर आपको आज की ये छोटी सी वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Civil Engineer FBH को। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching the video.